ज्वर जो है सभी रोगों का जनक है। वो तीन प्रकार का है, वातज, पित्तज और कफज, और एक चौथा भी है जो त्रिदोषज कहा जाता है। ये चौंसठ रोग जो हैं इन्हीं ज्वर से उत्पन्न होते हैं। इन्हीं को मृत्यु कन्या के चौंसठ पुत्र कहा गया है और जरा उसकी पुत्री है। ये जो चौंसठ और एक पैंसठ, चौंसठ व्याधियां, रोग और पैंसठवीं बुढ़ा, पैंसठवां बुढ़ापा, बुढ़ापा भी अपने आप में एक रोग है। ये जो पैंसठ हैं, ये पैंसठ उसी के पास जाते हैं जो संयमी नहीं है और जो उपाय को नहीं जानता है। जो उपायों को जानता है और जो संयम से रहता है उसके पास इनकी गति नहीं है। जैसे गरुड़ को देख के सांप भाग जाते हैं, वैसे उपाय वेत्ता को देख करके ये जो मृत्यु कन्या है वो उसके चौंसठ पुत्र और उसकी एक कन्या, ये सब भाग जाते हैं। इसीलिए नेत्रों को जल से स्वच्छ करना, उन स्वच्छ जल का छींटा मारना, व्यायाम करना, तलवों में तेल लगाना, कानों में तेल की बूंद छोड़ना, मस्तक पर तेल लगाना, ये सब अगर कोई करता रहे तो उसको बुढ़ापा नहीं आता है। बसंत ऋतु में भ्रमण करना, प्रातः स्नान करना, चंदन का लेप लगाना, वायु का सेवन करना, इससे लाभ होता है। वर्षा काल में उष्ण जल से स्नान करना, वर्षा का जल में मत भीगना, समयानुकूल और नियमित परिमित आहार करने वाला जो व्यक्ति होता है उसके पास भी जरा नहीं आती है। शरत काल में धूप सेवन जो नहीं करता है, भ्रमण नहीं करता है, स्नान और नियमित आहार करता है, उसके पास भी ये जरा नहीं आती है। हेमंत ऋतु में प्रातः काल सरोवर में स्नान करे, आग तापे और थोड़ा थोड़ा कुनकुना पानी पिए, गरम गरम भोजन करे, तो उसको भी जरा नहीं आती है। शिशिर ऋतु में गरम कपड़ा पहने, आग तापे, गरम भोजन करे, गरम जल से नहाए, तो उसको भी बुढ़ापा नहीं आता है। इसी तरह से जो व्यक्ति नया नया अन्न, दूध का भोजन, घी का सेवन करता है और जो व्यक्ति भूख लगने पर ही भोजन करता है, प्यास लगने पर ही पानी पीता है और तांबुल का सेवन करता है, उसको रोग नहीं होते हैं। दही, मक्खन, घी, गुड़, इनका नित्य सेवन करने वाला जो संयमी व्यक्ति है उसको भी बुढ़ापा नहीं आता है।